Hello friends, welcome to our official channel thegoalachiever. मैं रामकुमार कर्ण आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel thegoalachiever पे। जी हां फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता है RRB CLERK के जो मेंस हैं वो 16 सितंबर को कंडक्ट करवा लिए गए और कुछ एग्जाम सेंटर जैसे कि असम के एक एग्जाम सेंटर पे कुछ ग्लिचेज थे तो फिर उनका दोबारा एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया, फिर उनका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तो ओवरऑल RRB CLERK MAINS के बारे में आज हम लोग बात करेंगे कि एक्सपेक्टेड कटअप क्या जा सकती है, स्टेट वाइज क्या कटअप जाएगी और RESULT DATE क्या होगा, सारा डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले हम एग्जाम के बारे में बात करेंगे, level of exam, good attempt क्या रहे, सारे चीज़ पे हम लोग डिस्कस करेंगे एकदम डिटेल में। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले RRB CLERK का जो एग्जाम था वो 16 सितंबर को कंडक्ट करवाया गया और कहीं ना कहीं हर एक सेक्शन में मैं बात करूं तो सबसे पहले यहाँ पे आपको कंप्यूटर देखने को मिलता है, हिंदी देखने को मिलता है, रीजनिंग देखने को मिलता है। हिंदी और इंग्लिश में आप जो भी चूज़ करोगे आप वो सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये तीन सेक्शन हो गया। उसके बाद फिर हिंदी, कंप्यूटर, हिंदी या इंग्लिश, कंप्यूटर, रीजनिंग, मैथमेटिक्स और जनरल अवेयरनेस। तो सबसे पहले यहाँ पे नंबर ऑफ, मैं बता दूं कि नंबर ऑफ अटेम्प्ट और मार्क्स में काफ़ी डिफरेंस होता है, ये आप चीज़ अपना दिमाग में रखें। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें कि हिंदी या इंग्लिश जो है वो किस लेवल का आया था, तो मॉडरेट, इजी टू मॉडरेट था हिंदी और इंग्लिश, डुएबल था। बच्चे इसमें 30 प्लस भी उन्होंने किया है, कि कुछ लोगों ने 25 प्लस किया। सबसे पहले मैं बता दूं, कुछ जिन बच्चों ने ये सीक्वेंस अपनाया कि वे पहले लैंग्वेज पेपर कर रहे हैं हिंदी या इंग्लिश, फिर वो कंप्यूटर पे गए और फिर उसके बाद उन्होंने अगर जनरल अवेयरनेस किया, फिर रीजनिंग और फिर मैथ किया, ऐसे बहुत सारे बच्चे थे इस सीक्वेंस में जिन्होंने मैथ्स बाद में किया, तो उनके नंबर ऑफ अटेम्प्ट मैथ्स में कहीं ना कहीं घटे हैं। कारण मैं बता दूं, सबसे बड़ा कारण था जनरल अवेयरनेस। जी हाँ फ्रेंड्स, जनरल अवेयरनेस का जो लेवल था वो काफ़ी अच्छे लेवल का देखने को मिला। और जनरल अवेयरनेस में सबसे बड़ी बात क्या थी कि बच्चों के टाइम बहुत ज़्यादा लगे। उसका एक ही रीज़न था कि मैक्सिमम क्वेश्चन जो थे, अगर चार पांच क्वेश्चन को अगर मैं छोड़ दूं तो मैक्सिमम क्वेश्चन स्टेटमेंट बेस्ड थे। मतलब क्वेश्चन दिया हुआ है और सारे ऑप्शन सिर्फ स्टेटमेंट से भरे हुए थे। कोई भी बच्चा अगर जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग और मैथ्स से पहले अगर करता है तो उसको बहुत अच्छा टाइम जरूर लगा होगा, अगर उसने टोटल 40 क्वेश्चंस अगर देखे होंगे तो। तो कहीं ना कहीं इस कारण जिन्होंने मैथ्स लास्ट में अटेम्प्ट किया उनके जो अटेम्प्ट है मैथ्स में वो कहीं ना कहीं घटे हैं। हालांकि क्वांट का पेपर मॉडरेट आया था नो डाउट, लेकिन अगर उन्होंने जिन्होंने रीजनिंग और मैथ्स पहले किया है तो वहां आप देखोगे कि उनके मैथ्स के अटेम्प्ट 15 प्लस यानी कि 15 प्लस 20 के आसपास आपको देखने को मिलेंगे। नहीं तो मैक्सिमम ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने जो बारह से पंद्रह के बीच में आपको मैक्सिमम बच्चे देखने को मिलेंगे मैथमेटिक्स में। क्यों? क्योंकि उन्होंने इस सीक्वेंस को, मेरे अकॉर्डिंग इस सीक्वेंस को अपनाया होगा कि उन्होंने लैंग्वेज पेपर दिया होगा या कंप्यूटर को पहले लिया होगा, जनरल अवेयरनेस को क्या होगा, फिर रीजनिंग और मैथ्स को। तो ये कहीं ना कहीं जनरल अवेयरनेस के कारण हुआ, क्योंकि स्टेटमेंट इतने भरे पड़े थे, इतने भरे पड़े थे और मतलब क्या लेवल था जनरल अवेयरनेस का वो आप मतलब एज्यूम नहीं कर सकते। जिन्होंने एग्जाम दिया वो जानते हैं। और यहाँ पे जनरल अवेयरनेस पे जिन्होंने पहले किया होगा उन्होंने डेफिनेटली ट्वेंटी प्लस अटेम्प्ट जरूर किए होंगे, और जिन्होंने बाद में जनरल अवेयरनेस किया है तो उनके अटेम्प्ट पंद्रह रह गए, क्योंकि मुझे लगता है जिन्होंने लास्ट में जनरल अवेयरनेस किया होगा वो मैक्सिमम सभी क्वेश्चंस ना नहीं देख पाए होंगे, क्योंकि एक्चुअली क्या होता है जब टाइम कम बनता है, बचा रहता है, तो उस समय माइंड जो है ना वो थोड़ा सा नर्वसनेस आ जाता है कि काफ़ी कम समय बचा हुआ है, तो इसलिए भी। तो सबसे पहले आप मैं सेक्शनल वाइज बात करूं तो रीजनिंग मॉडरेट नहीं था, इजी टू मॉडरेट था, आप डुएबल थे। मैक्सिमम बच्चों ने थर्टी प्लस जरूर अटेम्प्ट किया होगा, जिनके थोड़े से कम अटेम्प्ट ट्वेंटी फाइव प्लस भी, वो भी अच्छी अच्छे अटेम्प्ट माने जाएंगे। बहुत सारे बच्चों ने 40 भी किया है। देखो आप अगर 40 रीजनिंग करते हो तो डेफिनेटली आपको टाइम लगेगा, और उसके बाद फिर अगर आप मैथ्स करते हो तो रीजनिंग और मैथ्स अगर आपने किया होगा तो डेफिनेटली आप इंग्लिश हिंदी में आपके पास काफ़ी कम समय बचा होगा कंप्यूटर के लिए, फिर जनरल अवेयरनेस के लिए, तो वहाँ आपके अटेम्प्ट कम हुए होंगे। तो moderate, easy to moderate level आपको रीजनिंग में रखना होगा। क्वांट की बात करूँ तो डेफिनेटली मॉडरेट लेवल का क्वांट देखने को मिला था, आ, लेकिन बहुत सारे बच्चों के जो अटेम्प्ट है वो टू बारह से पंद्रह के बीच में लाइक कर रहे हैं, और मैं बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जिन्होंने ट्वेंटी के आसपास भी अटेम्प्ट किया और बहुत ने ट्वेंटी प्लस भी अटेम्प्ट किया है, नो डाउट। इंग्लिश और हिंदी की अगर मैं बात करूँ तो मॉडरेट लेवल का था, ठीक था, आप डुएबल था। हिंदी भी आप अच्छे से थर्टी प्लस कर सकते थे, इंग्लिश भी कर सकते थे, नो डाउट। जिनकी हिंदी बहुत अच्छी है उन्होंने थर्टी फाइव प्लस भी किया, जिनके इंग्लिश बहुत अच्छे हैं उन्होंने भी थर्टी फाइव प्लस किया है। तो कहीं ना कहीं अगर आप लैंग्वेज पेपर लास्ट में आपने अटेम्प्ट किया होगा तो आपके नंबर ऑफ अटेम्प्ट जरूर घटे होंगे, क्योंकि उसमें टाइम टेकिंग था, रीडिंग कॉम्प्रीहेंशंस में और फिलर में आपको टाइम देना ही पड़ेगा। वहीं अगर कंप्यूटर की बात करूं तो कंप्यूटर भी मॉडरेट लेवल का था, इजी टू मॉडरेट। आपके जिन्होंने कंप्यूटर अच्छे से पढ़ा था वो अच्छे अटेम्प्ट उन्होंने किए हैं। आ, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने 25 प्लस डेफिनेटली अटेम्प्ट किया है, और जिनका कंप्यूटर अच्छा उनके लिए तो आ, मेरे अकॉर्डिंग 30 प्लस वो आराम से ईजी वे में अटेम्प्ट कर सकते थे। वहीं आप जनरल अवेयरनेस की बात करूं तो लगभग 30 प्लस, मतलब 35 से 36 क्वेश्चन तो ऐसे थे जो सिर्फ स्टेटमेंट बेस्ड थे और वहां पे आपको ऑप्शंस डायरेक्ट देखने को नहीं मिला। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन थे, तो मैं डेफिनेटली अगर मैं सेपरेट वीडियो भी आपको, मुझे तो बहुत सारे क्वेश्चंस स्टेटमेंट मतलब ऐसे याद है, लेकिन ऑप्शंस कितने थे वो मुझे याद नहीं है। ऑप्शंस में देखिए अगर आप बहुत सारे ऐसे थे जैसे शेड्यूल्ड ट्राइब मतलब अगर कोई मिनिस्ट्री ऑफ ने कुछ योजनाएँ निकाली तो क्या उन्होंने एम एस एम ई के लिए निकाली, एजुकेशन के लिए निकाली, लोन के लिए निकाली, मतलब बहुत सारे स्टेटमेंट थे। और योजनाओं से क्वेश्चन जो है आरआरबी में डेफिनेटली बहुत सारे देखने को मिलते हैं। तो बहुत सारे बच्चों के अटेम्प्ट 120 प्लस है, बहुत सारों के 140 प्लस है, 147 प्लस है। मैंने काफ़ी एनालाइज किया नंबर ऑफ अटेम्प्ट और मार्क्स पे काफ़ी डिफरेंस है। बहुत बच्चे के अटेम्प्ट ज़्यादा होंगे लेकिन मार्क्स और अटेम्प्ट में पूरा सिनेरियो चेंज हो जाता है। आपको मैं बता दूं पहले कि जिन्होंने मैं जिन्होंने हिंदी या इंग्लिश जिन्होंने लिया, अगर वो पहले उन्होंने किया, कंप्यूटर उन्होंने किया और जनरल अवेयरनेस ने जिन्होंने किया, तो वहाँ पे उन्होंने अच्छे अटेम्प्ट किए हैं। और फिर रीजनिंग में भी उन्होंने थर्टी प्लस डेफिनेटली किया होगा और मैथ्स में उनके अटेम्प्ट घटे हैं जिन्होंने बाद में किया। अगर जिन्होंने मैथ्स और रीजनिंग पहले किया, ऐसा मेरा पर्सपेक्टिव है कि डेफिनेटली ऐसा ही हुआ होगा, उनके कहीं ना कहीं रीजनिंग में उन्होंने बहुत ज़्यादा टाइम दिया और 40 के 40 उन्होंने रीजनिंग बनाए और 15 प्लस अगर उन्होंने मैथ्स बनाए तो डेफिनेटली आप देखोगे उनके जो अटेम्प्ट है हिंदी या इंग्लिश जो उन्होंने ऑप्ट किया होगा उसमें कम देखने को मिलेगा, कंप्यूटर में कम देखने को मिलेगा और कहीं ना कहीं उनके जनरल अवेयरनेस में भी कम आपको अटेम्प्ट देखने को मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे सिनेरियो चेंज, यहाँ काफ़ी कुछ देखने को वेरिएबल मिल रहा है। जिन्होंने यहाँ अटेम्प्ट कम किए उन्होंने उधर अटेम्प्ट ज़्यादा किए और जनरल अवेयरनेस इस बार बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा, गेम चेंजर होने वाला है। क्योंकि प्रीवियस ईयर अगर आप जाओगे ना तो जनरल अवेयरनेस इस लेवल का देखने को नहीं मिला था, इस बार बहुत एक अलग लेवल का आपको जनरल अवेयरनेस देखने को मिला। इवन आरआरबी पीओ से भी टफर साइड में जनरल अवेयरनेस था। और दूसरी बात, बहुत सारे बच्चों के जो माउस थे वो कहीं ना कहीं अटक रहे थे। आ, मेरे सेंटर पे भी काफ़ी बच्चों के माउस अटके हैं, आ, सात से आठ मिनट तक माउस अटका रहा और उनका कुछ मूवमेंट नहीं हो रहा था। तो ऐसा ग्लिचेज ऑल ओवर इंडिया में भी देखने को मिला है। तो कहीं ना कहीं मैंने हर एक पॉइंट को, आपको पता है कि मैं काफ़ी एनालाइज के बाद आपको डेफिनेटली एक्सपेक्टेड कटअप लेके आता हूँ। मैंने प्रीवियस ईयर की वैकेंसीज ध्यान में रखी, लेवल ऑफ एग्जाम को ध्यान में रखा, तो कहीं ना कहीं बच्चों के जो जनरल अवेयरनेस में मार्क्स हैं, नंबर ऑफ अटेम्प्ट जो भी रहा हो, उनके निगेटिव जाएंगे, डेफिनेटली जाएंगे। कंप्यूटर है, कंप्यूटर में भी अगर जिन्होंने बाद में बनाया और जिन्होंने हड़बड़ी में अच्छे से क्वेश्चंस नहीं पढ़े होंगे, या कंप्यूटर में भी आप एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट एज्यूम नहीं कर सकते, तो वहाँ पे भी आपको वहाँ पे भी आपको निगेटिव देखने को मिले मिलेगा। और हिंदी और इंग्लिश में भी कुछ ना कुछ डेफिनेटली देखने, लेकिन गेम चेंजर यहाँ पे जनरल अवेयरनेस कहीं ना कहीं काफ़ी है। तो सब कुछ को ध्यान में रखकर मैंने एक एक्सपेक्टेड कटअप तैयार किया है मेंस के लिए स्टेट वाइज। तो चलिए हम लोग एक एक करके हर एक स्टेट के कटअप देखते हैं। मैंने प्रीवियस ईयर के उनके वैकेंसीज देखे, इस बार वैकेंसीज देखे, और हाँ ये टेंटेटिव वैकेंसीज है। काफ़ी बार देखा गया है कि जो वैकेंसीज हैं वो आपको इंक्रीज हो जाते हैं बहुत सारे स्टेट में लास्ट में, और बहुत सारे स्टेट में तो विड्रॉल भी कर लिया जाता है। डेफिनेटली यूपी में तो काफ़ी बार बड़ौदा ग्रामीण बैंक ने अपने विड्रॉल भी किए हैं जो भी वैकेंसीज उन्होंने रिलीज़ की थी। तो यहाँ पे ऐड भी होते हैं और विड्रॉल भी किया जाता है। तो ज़्यादातर हम बहुत सारे बैंक जिन्होंने रिपोर्ट नहीं किया है तो वहाँ पे ऐड होने के काफ़ी चांसेस हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आंध्र प्रदेश की अगर मैं बात करूँ तो मैं जनरलाइज कटअप कहूँगा, मैं जनरल कैटेगरी के लिए मैं कटअप आपको बताऊँगा और उसी के आसपास आप लोग E W S, O B C और एस सी एस टी कम कर कर आप लोग जान ले। मैं हर एक स्टेट का एक जनरल कैटेगरी की क्या कटअप जा सकती है उससे चार से पाँच नंबर ईडब्ल्यूएस कम कर ले, ओबीसी छः से सात से आठ नंबर कम कर ले, छः से सात नंबर, फिर एस सी एस टी दस बारह आप ये कम करके आप ये डेफिनेटली आप ये एज्यूम कर सकते हो कि आपके ऐसे कटअप इसके आसपास रहेंगे। आंध्र प्रदेश में अगर जनरल की मैं बात करूँ तो बावन से पचपन, फिफ्टी टू से फिफ्टी फाइव के बीच देखने को मिलेगा। और एक कंफ्यूजन मैं दूर कर देता हूं कि 200 नंबर के एग्जाम्स होते हैं, आउट ऑफ 200 जब कटअप डिसाइड होता है, फाइनल कटअप आता है, तो उसको 100 में कन्वर्ट कर दिया जाता है। यानी कि अगर आपका आंध्र प्रदेश का 52 कटअप गया तो आपका जो ओवरऑल 200 में था 104 कटअप गया है, 104 होगी। ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है। आंध्र प्रदेश में बावन से पचपन के बीच में आपको जनरल की कटअप देखने को मिल सकती है। इससे दो तीन मार्क्स, चार मार्क्स ईडब्ल्यूएस कम आप कर लोगे, ओबीसी छह से सात मार्क्स कम कर लोगे, और उसके बाद फिर एससी एसटी आप दस, नौ से दस, दस ग्यारह मार्क्स आप कम करके देख सकते हो, ग्यारह से बारह मार्क्स कम कर लोगे, फिर उस हिसाब में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे अगर एक मार्क्स कम करोगे तो यहाँ पे दो होगा। जैसे अगर बावन, फिफ्टी टू जनरल का गया और पचास गया ईडब्ल्यूएस का, तो 104 हो गया जनरल का और 100 हो गया ईडब्ल्यूएस का। तो यहाँ पे ये फंडा है, इसको 200 को 100 में कन्वर्ट कर दिया जाता है। अरुणाचल प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो जनरल की कटअप 53 से 56 के बीच देखने को मिलेगी। और डेफिनेटली आप ये ध्यान में रखें कि जो मेरा लास्ट वाला यानी कि जो मिनिमम कटअप है वो ही आपको देखने को मैक्सिमम चांसेस है कि उसी के आसपास देखने को मिलेगी, क्योंकि हर एक चीज़ को मैंने ध्यान में रखा है, जनरल अवेयरनेस को ना, मैथ क्वांट में नंबर ऑफ अटेम्प्ट को, सब कुछ को ध्यान में रखकर आपको मैंने ये एक कटअप डिसाइड करके आपको बताया। तो जो अरुणाचल प्रदेश की 53 से 56, तिरपन, फिफ्टी थ्री के आसपास जाने की काफ़ी संभावना है। असम की अगर मैं बात करूँ तो जनरल की कट ऑफ 57 से 60 के बीच में देखने को मिल सकती है। 57 काफ़ी चांसेस है कि यहाँ पे 57 58 यहाँ पे आपको कट ऑफ देखने को मिले। बिहार की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे 59 से 62 के बीच में आपको देखने को मिल सकती है, 59 के आसपास देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पे इस बार जो वैकेंसीज है दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक ने वैकेंसीज नहीं दी हैं, सिर्फ जो भी वैकेंसीज है उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक में है। तो और कहीं ना कहीं यहाँ पे इस बार कटअप कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर से आपको नीचे देखने को जरूर मिलेगा। ये मेरा अपना काफ़ी एक्सपीरियंस के अनुसार मैं कह रहा हूँ। तो जनरल के कटअप आप मान के चलिए बिहार में 59 के आसपास देखने को मिलेगी और 59 से 62, 59 के आसपास देखने को मिलेगी। छत्तीसगढ़ जनरल की कटअप 57 से 60 के बीच में 57 के आसपास आपको यहाँ की कटअप देखने को मिलेगी। गुजरात की अगर मैं बात करूँ तो जनरल की कटअप 59 से 62 के बीच में लाई कर सकती है। मैक्सिमम चांसेस है कि 60 के आसपास, 59 के आसपास आपको देखने को मिले। हरियाणा की अगर मैं बात करूं तो जनरल की कटअप 60 से 63 के बीच में देखने को मिलेगी और ये कटअप जो है 60 के आसपास आपको 60 या 61 हरियाणा के लिए मैक्सिमम हो गया। हिमाचल प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो जनरल की कटअप 61 से 64 के बीच में देखने को मिलेगी। 60 के 61 के आसपास हिमाचल प्रदेश काफ़ी चांसेस है कि यहाँ की कटअप जाए। जम्मू एंड कश्मीर की अगर मैं बात करूँ तो छप्पन से उनसठ, फिफ्टी सिक्स से 59 के बीच में आपको जनरल की कटअप देखने को मिलेगी। 55 के आसपास आप मोटा मोटी मान के चल सकते हैं कि 55 से छप्पन जम्मू एंड कश्मीर की जनरल की कटअप रहेगी। झारखंड की अगर मैं बात करूँ तो जनरल की कटअप 60 से तिरसठ के बीच में, 60 के आसपास, 60 या इकसठ, 60 या 61 के आसपास आपको झारखंड की जनरल की कटअप देखने को मिल सकती है। कर्नाटक की अगर बात की जाए तो जनरल की कटअप 55 से 58 के बीच में, 55, 56 के आसपास आपको कर्नाटक की कटअप देखने को मिलेगी। केरला की अगर मैं बात करूं तो जनरल की कटअप 56 से 59, 56 के आसपास आपको केरला की जनरल की कटअप देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे 60 से तिरसठ के बीच में आपको कट ऑफ देखने को मिल सकती है। 60 के आसपास यहाँ पे आपको कट ऑफ देखने को मिलेगी। महाराष्ट्र की अगर मैं बात करूं तो जनरल की कट ऑफ जो है वो 59 से 62 के बीच में देखने को मिल सकती है। 59 के आसपास यहाँ पे आपको 59 के आसपास यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिल सकती है। मणिपुर की अगर मैं बात करूँ तो जनरल की जो कट ऑफ है वो 57 से 60 के बीच में जाएगी। 57 के आसपास आप यहाँ के कट ऑफ को आप आ, मतलब एज्यूम कर सकते हो, मान सकते हो कि इसी के आसपास देखने को मिलेगी। मेघालय की अगर मैं बात करूं तो चौवन से संतावन, फिफ्टी फाइव के आसपास मेघालय की कट ऑफ इस बार जा सकती है। मिजोरम की अगर मैं बात करूं तो जनरल की कट ऑफ 51 से 54, 52 के आसपास यहां पे आपको कट ऑफ देखने को मिल सकती है। नागालैंड की अगर मैं बात करूं तो जनरल के कट ऑफ 56 से 59 के बीच लाई करेगी। 56 के आसपास नागालैंड की भी कट ऑफ आपको देखने को मिल सकती है। वहीं ओडिशा की अगर बात की जाए तो जनरल की कट ऑफ 58 से 61 यानी कि 59 के आसपास आपको ओडिशा की भी कट ऑफ देखने को मिल सकती है। जब पंजाब की अगर मैं बात करूं तो जनरल की कट ऑफ 62 से 65 के बीच में देखने को मिलेगी। 62 के आसपास आपको यहाँ की कट ऑफ देखने को मिल सकती है। राजस्थान की बात करूं, चूंकि पंजाब और राजस्थान थोड़ा सा हाई जोन रहता है, पंजाब राजस्थान तो जनरल की कटअप जो है 61 से 64, यहाँ पे 62 या 63 के आसपास देखने को मिल सकती है। तमिलनाडु की अगर बात की जाए तो जनरल की कटअप 60 से 63 के बीच में आपको लाई करेगी। तेलंगाना की बात करूँ तो, तो तेलंगाना की 58 से 61 के बीच में देखने को मिल सकती है। यहाँ पे 59 के आसपास आपको देखने को मिलेगी। वहीं मैं तमिलनाडु के बारे में नहीं, मैंने नहीं कहा, यहाँ पे साठ के आसपास ही देखने को मिल सकती है। तेलंगाना फिफ्टी के आसपास। और त्रिपुरा की अगर मैं बात करूँ तो जनरल की कटअप फिफ्टी से सिक्सटी के बीच में, फिफ्टी सेवन से सिक्सटी के बीच में लाई करेगी तो 58 59 के आसपास आपको देखने को मिलेगी। उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो जनरल के कटअप 58 से 61 के बीच में देखने को मिलेगी। 59 के आसपास उत्तर प्रदेश की कटअप भी आपको देखने को मिल सकती है। उत्तराखंड की वही बात की जाए तो 60 से तिरसठ के बीच में, 60 टू 63 के बीच में ये कट ऑफ लाई करेगी। 60 या 61 के आसपास उत्तराखंड में आपको देखने को मिल सकती है। वेस्ट बंगाल की अगर मैं बात करूं तो 56 से 58 यानी कि 57 के आसपास यहाँ की कट ऑफ जो है आपको इस बार देखने को मिल सकती है। 57, 58 के आसपास यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिलेगी। 57 के आसपास ही देखने को मिलेगी वेस्ट बंगाल जनरल की कट ऑफ। RESULT DATE की अगर मैं बात करूं तो 1 जनवरी 2024 को इसके जो प्रोविजनल अलॉटमेंट है, फाइनल रिजल्ट जो है आपको नए साल के नए दिन सुबह के टाइम में ही 10 से 11 या 12 के बीच में 11:30 के आसपास आपको डेफिनेटली रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाता है। तो 1 जनवरी 2024 को फाइनल रिजल्ट इसके डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। तो ये मैंने एक काफ़ी एनालाइज करके आप लोगों के लिए मैं एक वीडियो लेके आया था, जिसमें मैंने हर एक पॉइंट को ध्यान में रखकर ये कट ऑफ जो है डिसाइड किया है। और मैं पीछे प्रीवियस ईयर के भी मैंने कट ऑफ को एनालाइज किया और उसके प्रीवियस ईयर भी मैंने सारे वैकेंसीज़ को एनालाइज किया, लेवल ऑफ एग्ज़ाम क्या थे उसको भी मैंने देखा। और मैं कहना चाहूँगा जिनके भी अटेम्प्ट कम है और उनकी एक्यूरेसी अच्छी है तो वो एकदम निश्चिंत रहें, वो भी काफ़ी पॉजिटिव उनके रिजल्ट आ सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टेट में हो सकता है कि वैकेंसीज इंक्रीज़ भी हो जाए। और मैं पहले ही कह दूं कि नंबर ऑफ अटेम्प्ट और मार्क्स में काफ़ी डिफरेंस होता है। और कहीं ना कहीं मैंने जो भी बातें कही हर एक पॉइंट को मैंने ध्यान में रखकर आप लोगों के लिए जो ये कट ऑफ है वो डिसाइड किया। I hope आपको ये पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर वीडियो के लिए बने रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you for watching, keep watching our videos.